नमस्कार मित्रों, और कैसे हैं आप सभी। BEROJGAR GYANi चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, मूवीज़ तो आप देखते होंगे और मूवीज़ बनने की जो प्रोसेस होती है वो भी आपको कहीं ना कहीं पता ही होगी। Light, camera, action and movie तैयार। लेकिन दोस्तों जब बात आती है यहाँ पर अवतार एंड Avatar 2 जैसी मूवी की, तो दोस्तों बिहाइंड द कैमरा उसके पीछे जो टेक्नोलॉजी लगती है वो अपने आप में रिवॉल्यूशन है, अपने आप में एक क्रांति है। क्यों दोस्तों? क्योंकि दोस्तों हमने टाइटैनिक मूवी देखी, उसका जहाज टूटते देखा, उसका VFX सब कुछ हमने देखा। उसके बाद में दोस्तों हमने टर्मिनेटर मूवी देखी, उसमें भी काफ़ी कमाल की टेक्नोलॉजी और जिस तरीके से यहाँ पर टर्मिनेटर के पूरे यहाँ पर CGI था या उसका VFX था वो काफ़ी कमाल का था। लेकिन आगे बात आए तो 2009 में आई थी अवतार। एंड दोस्तों अवतार फर्स्ट ने जो धमाल मचाया था, जिस तरह का विजुअल ट्रीट था वो अपने आप में बहुत बड़ी बात थी। उसके पीछे क्या टेक्नोलॉजी रही होगी। और दोस्तों अब Avatar 2 the way of water, इतने साल लग गए, 13 साल इस मूवी को आने में अवतार 1 के बाद, आखिर क्यों? तो उसी बारे में हम थोड़ा बात करते हैं और बिहाइंड द टेक्नोलॉजी के बारे में बात करेंगे कि जेम्स कैमरॉन ने क्या-क्या इन्वेंट किया है इन मूवीज के लिए। Avatar, Avatar 2 the way of water और अवतार 3, 4, 5 इस सीरीज की 3 पिक्चरें और आएंगी। अब दोस्तों जेम्स कैमरॉन सर की ये ड्रीम प्रोजेक्ट है। अब दोस्तों अवतार मूवी सबसे हटके इसलिए हो जाती है क्योंकि दोस्तों इस मूवी में जो CGI कैरेक्टर हैं वो अपने आप में बहुत ही रियलिस्टिक फील देते हैं। साथ में दोस्तों ये पूरी मूवी 90 टू 95% CGI, VFX, SFX इन सबको मिलाकर बनी है और एक नया वर्ल्ड क्रिएट किया है। और जब इसको हम थ्री डी में बड़े पर्दे पर देखते हैं तो भाई साहब कुछ अलग ही देखने को मिलता है। कहने का मतलब टोटली विजुअल ट्रीट। आखिर दोस्तों ऐसा कैसे सक्सेस हो पाया? क्योंकि CGI, VFX, SFX ये पहले से चलता आ रहा है, कोई नई टेक्नोलॉजी नहीं है। लेकिन इन टेक्नोलॉजी में क्या इनोवेशन किए गए, यहाँ पर जेम्स कैमरॉन ने क्या ऐड किया जिसकी वजह से उनकी मूवीज में ये एनहेंस हो गया और सारी क्वालिटी एकदम कमाल की निखर के सामने आ गई। तो दोस्तों अवतार मूवी को शूट करने के लिए 3 टाइप के कैमरा सिस्टम यूज किए गए थे। पहला तो Motion capture, जिसको हम CGI परफॉर्मेंस कैप्चर कैमरा भी कह सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों लाइव एक्शन, जो नॉर्मली कैमरा होता है जिससे मूवी शूट होती है। और तीसरा दोस्तों Motion capture और लाइव एक्शन का मिक्स, जिसको हाइब्रिड कैमरा या फिर साइमल कैम सिस्टम भी कह सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर ये वर्क कैसे करते हैं बताता हूँ। तो सबसे पहले बात करें CGI परफॉर्मेंस कैप्चर, जो कि Motion capture होता है एक तरीके से। तो नॉर्मली दोस्तों Motion capture काम ऐसे करता है कि एक्टर को एक सूट पहना दिया जाता है जिस पर छोटे-छोटे डॉट लगे होते हैं जो कि इंफ्रारेड रिफ्लेक्टर्स होते हैं। और दोस्तों यहाँ पर पूरे स्टेज पर जो स्टेशनरी कैमराज लगे होते हैं वो उन इंफ्रारेड डॉट से दोबारा जो भी डेटा जाता है उनको एनिमेटर्स को देते हैं, जिसकी वजह से वो एक डिजिटल कैरेक्टर तैयार कर पाते हैं। नॉर्मली ऐसे काम करता है आपका Motion capture. तो जितना भी यहाँ पर मोशन करेगा, जितना भी यहाँ पर जो एक्टर हिलेगा, तो वो डॉट के जरिए वहां पर उसके जो एनिमेशन होगा उसी तरह वो मूव करेगा। तो इस तरह तो Motion capture आपका हो जाता है। अब दोस्तों Motion capture technology already available थी, पहले भी एनिमेटेड मूवीज बनी और Motion capture से काम हुआ है।
लेकिन Motion capture technology को और भी एक्यूरेट करने के लिए या फिर एडवांस करने के लिए यहाँ पर जेम्स कैमरॉन ने ऐड किया हेलमेट Camera rig. अब दोस्तों एक्टर को एक हेलमेट पहना दिया जाता था, उसके सामने एक छोटा सा कैमरा लगा होता है जिसमें एलईडीज लगी होती थी। अब दोस्तों वो कैमरा जैसे ही वो सब शूट होता है तो वो कैमरा होता है वो फेस की परफॉर्मेंस को कैप्चर करता था, इसलिए उसका नाम परफॉर्मेंस कैप्चर भी रखा गया। तो दोस्तों जैसे ही मतलब जहां पर जो फेस के मूवमेंट होते थे तो हम देख सकते हैं अवतार मूवी में जितने भी जो फेस एक्सप्रेशन है वो काफ़ी एक्यूरेट थे और जो भी यहाँ पर CGI था उसकी परफॉर्मेंस हमको काफ़ी रियलिस्टिक लगी।
I trusted you.
Trust me now, please.
<laughs>
तो दोस्तों हेलमेट Camera rig में जो कैमरा होता है वो एक्टर के जो फेशियल एक्सप्रेशन या फेशियल परफॉर्मेंस है उसको काफ़ी एक्यूरेट तरीके से कैप्चर करता है, जिसकी वजह से जो CGI कैरेक्टर है उसके जो फेशियल एक्सप्रेशन है वो काफ़ी एक्यूरेट हो जाते हैं। और CGI परफॉर्मेंस कैप्चर में सेकंड थिंग जो ऐड की वो थी वर्चुअल कैमरा। अब दोस्तों जो सेट होता है उस पर हमको कुछ भी नहीं दिखाई देता है, बाद में ग्राफिक ऐड किए जाते हैं कि कौन सी जगह कहाँ पर रखनी है, आखिर वो किस पेड़ पर चढ़ रहे हैं, तो वो हमको ऐसे दिखाई नहीं देता। तो वर्चुअल कैमरा क्या करता था, जेम्स कैमरॉन उसको साथ में रखते थे, तो जितने भी एक्टर वहाँ पर परफॉर्मेंस करते थे तो वो उसको वर्चुअल कैमरा जो कंप्यूटराइज डिजाइन जो बना हुआ है तो उसको वो लाइव देख पाते थे कि कौन सा एक्टर किस जगह पर है। तो दोस्तों आराम से जितना भी यहाँ पर ग्राफिक बनाया गया है जिस पर पूरी मूवी या सीनरी है, जैसे कि यहाँ पर पेड़ है, पहाड़ है, कौन सी क्या जगह है, तो वो डायरेक्ट लाइव उस चीज़ को देख पाते थे। इस वजह से उनकी जो मूवी मेकिंग है, कौन सा कैरेक्टर कहाँ होना चाहिए, और दोस्तों जायरो के साथ में काम करता है तो वो किसी भी एंगल में घूमकर कौन सी चीज़ कहाँ है वो आराम से देख पाते थे। तो ये चीज़ ऐड की तो उनकी जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी एक्यूरेट हो गई, जिसकी वजह से CGI कैरेक्टर कौन सी जगह कहाँ पर क्या परफॉर्मेंस चल रही है वो आसानी से अंदाजा लगाकर देख पाते थे। तो इससे उनकी जस्ट मूवी मेकिंग काफ़ी ईजी हो गई। और दोस्तों उसी वर्चुअल कैमरा की मदद से जितने भी प्लेन्स हमको मूवी में दिखाए गए हैं वो कौन सी जगह पर लैंड करने आसानी से वो उस कैमरा की मदद से virtual reality का जो भी सेट होता था उस पर डायरेक्ट लाइव देख सकते थे, इसलिए इतनी एक्यूरेसी हमको मूवी में देखने को मिली। सेकंड कैमरा सिनेरियो, फिर camera situation, live action camera. तो दोस्तों इसमें जो कैमरा यूज आता है वो मूवी की वर्ल्ड में जितनी मूवी बनती है वही कैमरा होता है, लेकिन दोस्तों ये पूरी मूवी क्योंकि थ्री डी में बनी है तो दोस्तों यहाँ पर जेम्स कैमरॉन ने एक फ्यूजन रिग तैयार किया। पहले जो थ्री डी मूवी बनती थी उसमें जो दो कैमरा होते हैं, दो कैमरों से थ्री डी मूवी शूट होती है, तो दोनों कैमरा फिक्स होते थे। लेकिन फ्यूजन रिग में क्या होता है कि दो कैमरा यहाँ पर यूज किए जाते हैं, एक को वर्टिकली एक को हॉरिजेंटली, जिसको स्प्लिटर बीम टेक्नोलॉजी के साथ में शूट किया जाता है। अब दोस्तों जेम्स कैमरॉन के फ्यूजन रिग है, इसमें कैमरा होता है वो आसानी से मूव कर सकता है। कहने का मतलब जब वो शूटिंग करते थे तो जो हमारी आईज होती हैं, तो जिस तरह से हमारी आई एडजस्ट होती हैं ठीक उसी तरह वो कैमरा वर्क करता है, तो उससे जो थ्री डी होता है वो काफ़ी एक्यूरेट और काफ़ी बेटर तरीके से, इवन दोस्तों थ्री डी मतलब नॉर्मल मूवी से काफ़ी बेटर थ्री डी जो वर्जन है वो प्रोवाइड कर पाता है।
The design of the camera has been researched for a long period of time. What they've done is to essentially assemble two cameras with a beam splitter that are able to simultaneously photograph two images at the same time.
And you have a series of servos that basically you can align the two images or disalign them according to how much 3D you're looking for in a shot.
ये सबसे आसान भाषा में मैंने बताने की कोशिश की है। लेकिन दोस्तों पूरी मूवी तो CGI है, यहाँ पर लाइव एक्शन मतलब ह्यूमंस तो इतने हैं नहीं, तो फिर आखिर कैसे केवल कैमरा से काम चलेगा। अब दोस्तों CGI परफॉर्मेंस कैप्चर यानी motion capture plus live action camera, इन दोनों के फ्यूजन से एक साइमल कैम सिस्टम बनाया गया, जिसमें क्या होता है दोस्तों, जो आपका लाइव एक्शन कैमरा के साथ में छोटे-छोटे डॉट प्रोजेक्टर लगा दिए गए थे या फिर रिफ्लेक्टर्स जिनको हम कहते हैं, और वो रजिस्टर होते थे Motion capture वाले सिस्टम के साथ में। अब होता ही है कि जो ऑलरेडी CGI वाला हिस्सा शूट हो चुका है उसमें लाइव एक्शन वाला शूट ऐड करना है, तो दोस्तों ऑटोमेटिक ये कैमरा जहां पर भी जाता, जो भी शूट करता, तो ये Augmented reality की तरह काम करता। तो ऑलरेडी जो शूट हो चुका है वो उनको एकदम लाइव तरीके से दिखता और जो एक्शन वाले सीन है उन्हीं में वो आसानी से कंपोजिट कर पाता है। अब बोलने में ये इतना ट्रिकी और हार्ड लग रहा है, तो सोचो किस तरीके से ये टेक्नोलॉजी इन्वेंट की होगी।
So much green around that you can lose sight of what we're doing, and you forget that you're actually making a movie where there's bigger than life amp suits and space shuttles, and to actually see that back on a monitor just gives me a little taste of what's around. So you're not just playing to green, and it just feeds your imagination more. It allows you to live in the world and not just always up here.
The interesting thing about Simulcam is that it integrated our fusion camera system, which was for shooting 3D, with our virtual camera system. What Simulcam did was it put the two together. It overlaid a virtual capture environment on a live action set. It allows us to treat that Fusion 3D camera as if it's a virtual camera.
We would actually track these 3D cameras in space.
And we can feed into it the images of computer-generated environments and computer-generated characters at the same time.
तो इस प्रकार जेम्स कैमरॉन ने Motion capture को एक लेवल अप कर दिया, जिसमें उन्होंने हेलमेट Camera rig और virtual Reality कैमरा का यूज किया। अब दोस्तों उसके बाद में उन्होंने यहाँ पर जो थ्री डी कैमरा है उसमें भी अपना खुद का फ्यूजन रिग बनाकर उसको और भी एडवांस कर दिया, जिससे थ्री डी परफॉर्मेंस बेटर हो। तो दोस्तों Motion capture का अपग्रेडेड वर्जन हो गया CGI परफॉर्मेंस कैप्चर, जो आगे जाके काफ़ी मूवी जैसे यहाँ पर हल्क, थैनोस, ये सारे कैरेक्टरों में भी यूज आया। और साथ में वर्चुअल कैमरा, Augmented reality जैसे टेक्नोलॉजी को यूज करते हुए अवतार वन की शूटिंग खत्म हो गई और उसका जादू हमने दो हज़ार नौ में अवतार वन मूवी में देखा और Avatar movie all time highest grossing movie बन गई, वो भी वर्ल्ड वाइड। अब दोस्तों उसके बाद में जेम्स कैमरॉन के सामने Avatar part two the way of water अपने आप में एक चैलेंज था। अब दोस्तों अवतार वन में इतनी सारी टेक्नोलॉजी जब ले आए तो आखिर कमी क्या रह गई? तो दोस्तों अवतार वन में जो पानी वाले जो फुटेज थे वो शॉर्ट थे, वहां पर कोई ना कोई कमी थी, वो ना तो क्लियर थे और दोस्तों उसमें जो एक्चुअल वाटर में स्विम की जो फिजिक्स लगती है वो उसमें नहीं लग रही थी, क्योंकि दोस्तों उसमें जो पानी था वो CGI से क्रिएट किया गया था और जो कैरेक्टर थे वो हवा में स्विम कर रहे थे, तो हवा में स्विम करने के लिए जो एक्चुअल में जो स्विम वाला फील है वो नहीं आ पा रहा था। और दोस्तों आप तो जानते हैं जेम्स कैमरॉन को चाहिए यहाँ पर परफेक्शन, वो चाहते हैं कि जितने भी अंडर वाटर सीन हो जो भी हो वो इतने रियलिस्टिक लगे कि लोगों को फेक ना लगे।
इस वजह से दोस्तों उन्होंने ठान ली कि ये टेक्नोलॉजी इन्वेंट करनी है। उसके बाद में अवतार वे ऑफ वाटर में जो जो टेक्नोलॉजी यूज़ की गई है वो मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से हमको इतना सुंदर एक अलग ही वर्ल्ड, एक अलग ही विजुअल एक्सपीरियंस देखने को मिला Avatar the way of water के रूप में। अब दोस्तों Avatar the way of water को और भी रियलिस्ट और भी एनहेंस और भी अच्छा तरीके से प्रेजेंट करने के लिए जो टेक्नोलॉजी अवतार वन में यूज की गई उनको भी थोड़ा अपग्रेड किया गया। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर Camera rig था, हेलमेट Camera rig, उसमें पहले एक कैमरा यूज हुआ था जब अवतार वन बनी थी, लेकिन जब अवतार टू बनी है तो उसमें दो कैमरा लगा दिए गए ताकि जो फेशियल एक्सप्रेशन है वो और भी ज़्यादा एक्यूरेट कैप्चर हो। अब दोस्तों ये तो बहुत ही मामूली सा अपग्रेड था, असली अपग्रेड हुआ यहाँ पर अंडर वाटर कैमरा के लिए, क्योंकि दोस्तों अवतार फर्स्ट है वो थ्री डी में बनी थी तो अवतार टू का भी थ्री डी में बनना जरूरी था। अब दोस्तों पहले जो नॉर्मल स्टैंडर्ड टेक्नोलॉजी होती थी अंडर वाटर शूट करने की, उसमें एक बड़ा सा कैमरा होता था और उसको ढकने के लिए एक बड़ा सा बॉक्स होता था और उसमें दोस्तों सामने एक पोर्ट होल लगा होता था जिसमें कांच लगा होता है। अब दोस्तों जहां पर कैमरा रखा है और पोर्ट होल का कांच और उसके बाद में हमको ऑब्जेक्ट दिखेगा, तो उसके बीच में जो लाइटिंग होती थी या जो भी उससे थोड़ा डिस्टॉर्शन हो जाता था, तो उससे क्लियरिटी की भी प्रॉब्लम थी और वो यूज करने में भी काफ़ी भारी था। लेकिन जेम्स कैमरॉन ने इस समस्या से निपटने के लिए discover किया deep X three D camera rig. अब दोस्तों Camera rig वही है दोस्तों जिस तरह पहली अवतार फर्स्ट में दो कैमरा को मिलाकर थ्री डी रिग तैयार किया, उसी के लिए उसी को वाटर प्रूफ बनाने के लिए या फिर अंडर वाटर यूज करने के लिए यहाँ पर deep X three D rig उन्होंने तैयार किया, जिसकी सहायता से डेवलप हुआ next generation under water three D camera, जो कि इससे पहले कभी फीचर फिल्म में यूज नहीं हुआ। अब दोस्तों एक चीज और आपको बता दूं जो कि जाननी चाहिए, deep X three D rig को यहाँ पर discover तो जेम्स कैमरॉन ने किया था, लेकिन पूरा कैमरा सिस्टम तैयार किया उनकी मदद से पावेल ऑक्टेल ने, और इस तरह रेडी हुआ अवतार वे ऑफ वाटर के लिए अंडर वाटर थ्री डी कैमरा। लेकिन भैया अंडर वाटर कैमरा तो पहले भी था, ये तो उसका नेक्स्ट जनरेशन है। मेन प्रॉब्लम थी यहाँ पर डिस्टॉर्शन को कैसे हटाया जाए, मतलब कैमरा लेंसेज को डायरेक्ट पानी में डूबना था। उसके लिए दोस्तों यहाँ पर सबमिसेबल कैमरा लेंसेज यूज किए गए थे जिनको पानी में डुबाया जा सके। मतलब जो बॉडी होती थी कैमरा की उसको तो हाउसिंग के अंदर रखते थे, और जो मेन कैमरा के जो लेंसेज हैं जिनको पानी में मतलब साफ दिखना चाहिए वो आराम से पानी में डूबने लायक थे, मतलब वाटर प्रूफ थे। तो इस तरीके से दोस्तों जो भी क्लियरिटी है वो आसानी से मिल सके, उसके लिए ऑक्टेल ने यहाँ पर यूज किए सबमिसेबल कैमरा लेंसेज, जिससे कैमरा की जो बॉडी है वो रिग के हाउसिंग में मतलब अंदर सेफ रह सकती है और बाहर जो लेंसेज हैं वो सबमिसेबल होने के कारण पानी में उनका कुछ बिगड़ेगा नहीं और क्लियरिटी भी काफी अच्छी आएगी। तो इस तरीके से दोस्तों एकदम क्लियर तरीके से जो भी हमने देखा वो उस कैमरे का ही कमाल था। तो इस तरीके से रेडी हुआ deep X three D under water camera. लेकिन दोस्तों अब अंडर वाटर का क्या किया जाए, जहां पर पानी एकदम रियल दिखना चाहिए, क्योंकि पानी पूरा CGI क्रिएट नहीं कर सकते, करेंगे तो वो थोड़ा फेक भी दिख सकता है। तो दोस्तों जितनी भी CGI कैरेक्टर्स हैं उनको पानी के अंदर कैसे दिखाया जाएगा, इसके लिए दोस्तों यहाँ पर चौंतीस लाख छः हज़ार आठ सौ इकहत्तर लीटर पानी का टैंक बनाया गया था।
तो दोस्तों अब जितना भी CGI परफॉर्मेंस कैप्चर, मतलब जितना भी Motion capture का सीन होने वाला था वो अंडर वाटर होने वाला था। तो अंडर वाटर ही अब अपने आप में एक स्टेज था परफॉर्मेंस कैप्चर का। अब दोस्तों वहाँ पर अंडर वाटर में ही खूब सारे स्टेशनरी कैमरा जो कि उसकी Motion capture ले पाए वो सब उसके अंदर ही सेट किए गए थे। लेकिन ये तो CGI कैप्चर टैंक रेडी हुआ है। अब दोस्तों सब कुछ डिपेंड कर रहा था एक्टर्स और उनके अंडर वाटर परफॉर्मेंस पर। अब दोस्तों एक्टर्स अगर यहाँ पर ऑक्सीजन के जो मुंह पे लगाते हैं डाइविंग के लिए वो यूज करते तो उसमें बहुत ज़्यादा बुलबुले आते, जिससे कि यहाँ पर जो Motion capture का जो हेलमेट रिग है उसमें काफ़ी डिस्टॉर्शन आ सकता था पानी वाला। और इस प्रॉब्लम का सिर्फ एक ही सॉल्यूशन था, ब्रीथ होल्ड अंडर वाटर। चाहे वो बाल कलाकार हो, चाहे बाला कलाकार हो, चाहे कितना भी बड़ा कलाकार क्यों ना हो, सबको अपने अंडर वाटर जितनी भी ब्रीथ रोकने की क्षमता उसको बढ़ाना था, जिसके लिए प्रोफेशनल डाइवर्स की मदद से ये सब किया गया। सबने यहाँ पर ट्रेनिंग ली अंडर वाटर ब्रीथ होल्ड करने की। और ब्रीथ होल्डिंग ट्रेनिंग के दौरान केट विंसलेट, जो कि रोनल का कैरेक्टर निभा रहे Avatar 2 में, उन्होंने 7 मिनट 14 सेकंड का रिकॉर्ड बनाया। इससे पहले टॉम क्रूज ने मिशन इंपॉसिबल के सेट पे 6 मिनट तक ब्रीथ होल्डिंग का रिकॉर्ड बनाया हुआ था। और इसी तरह दोस्तों बाकी एक्टर्स ने भी अपनी ब्रीथ होल्डिंग की क्षमता 5 मिनट 6 मिनट तक बढ़ा ली थी, जिसकी वजह से दोस्तों यहाँ पर अंडर वाटर जितने भी 4 या 5 मिनट के शॉट होते थे वो आसानी से हो जाते थे और काफी नेचुरली भी शूट हुए, जिसकी वजह से हमको वे ऑफ वाटर में जितना भी अंडर वाटर सीन दिखाया गया है वो उनकी तैरने का तरीका या जो भी हो फेशियल एक्सप्रेशन वो काफी नेचुरल और काफी एक्यूरेट दिखते हैं। अब क्योंकि दोस्तों CGI परफॉर्मेंस कैप्चर का जो सेट था वो अंडर वाटर था, बोले तो पूरा एक बड़ा सा टैंक था, लेकिन दोस्तों वो था तो एक बिल्डिंग में, ऊपर से जितनी भी लाइट्स आती थी उनके रिफ्लेक्शन का क्या, उसके लिए दोस्तों यहाँ पर जेम्स कैमरॉन ने व्हाइट बॉल्स ली और व्हाइट बॉल्स को पूरे जितना भी टैंक था उसके ऊपर डाल दी, जिससे जो भी ऊपर की लाइट थी वो आसानी से अंदर जा भी सकती है और किसी भी तरह का रिफ्लेक्शन भी नहीं होगा। तो यहाँ पर काफी दिमाग भी उन्होंने इन टेक्निक्स में लगाया, इसकी वजह से तैयार हो पाई Avatar 2 the way of water. और दोस्तों जब ये मूवी रिलीज हुई तो हमने Avatar the way of water का जादू देखा। मैंने इसका रिव्यू अपने एफपीएस रिव्यू चैनल पर दिया हुआ है, जाकर देख लीजिए। एंड दोस्तों टू बी ऑनेस्ट मुझे मजा आ गया। ये मूवी अपने आप में एक विजुअल ट्रीट थी, अपने आप में एक एक्सपीरियंस था, नेवर बिफोर सीन एक्सपीरियंस। तो दोस्तों अगर आपने Avatar 2 मूवी नहीं देखी है तो जाकर देखिए थिएटर्स में। और दोस्तों आपको अगर मेरी इस वीडियो से थोड़ी बहुत भी समझ आई कि किस तरह से यहाँ पर जेम्स कैमरॉन ने अपने टेक्निक्स की वजह से, अपने डिस्कवरीज की वजह से किस तरह से अपनी अपनी चीज़ों को इन्वेंट किया, डेवलप किया, डिस्कवर किया, फिर जाके हमारे सामने एक ग्रैंड लेवल का विजुअल ट्रीट हमको दे पाए। तो दोस्तों कुछ भी अगर समझ आया हो या फिर कुछ भी आपके सवाल हो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। आई होप दोस्तों आपको Avatar 1 एंड 2 का बिहाइंड द सीन वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ में नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।